Evolution of metamerism कैसे हुआ है उसको बताने के लिए चार थ्योरी दिया गया था। pseudo metamerism theory ये कहता है कि जैसे लोअर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके बॉडी के अंदर ऑर्गन के रिपीटेशंस होता है। ऑर्गन की जब रिपीटेशन होगा, जैसे हो गया कोई एक्सक्रीटरी ऑर्गन हो गया, उनकी जब रिपीटेशंस होगा उसको अडेप्टेशंस के लिए बॉडी क्या करता है, छोटे छोटे कैविटी जैसे स्ट्रक्चर बनाता है, उस वजह से सेगमेंटेशन स्टार्ट हो गया। फिर आता है locomotion theory. आता है कि लिविंग जो ऑर्गेनिज्म जैसे कि एनालिड्स हो गया, वो पेरिस्टालिसिस मूवमेंट शो करता है, उनके अंदर बोन तो है ही नहीं, तो ये हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर बड़ी इस, इस तरीके से कैविटी बनाएगा, उसके अंदर सिलोमिक फ्लूइड भरा रहेगा, वही फ्लूइड एक प्रेशर जनरेट करेगा जिस वजह से ये मूवमेंट कर सकते हैं। यानी कि मूवमेंट करने के लिए सेगमेंटेशन की स्टार्ट हुई। क्यों? क्योंकि बड़ी कैविटी रहेगा, हाइड्रोसिलोमिक फ्लूइड जब उसके अंदर रहेगा, जैसे अर्थवर्म मूव करता है पेरिस्टालिटिक मूवमेंट, पहले कंट्रैक्शन फिर रिलैक्सेशन। कोडेट्स जैसे सांप वगैरह उंडुलेटिंग मूवमेंट करते हैं।